Supply, return, fresh air, ये तीनों क्या है और कहाँ कहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं, HVAC system में इसका क्या महत्व है, chiller system में, chilled water line में या गैस लाइन में इसका क्या महत्व है। तो ये सारी जानकारी आज हम लोग जानेंगे इस video में। और जो भाई हमारे काम सीख रहे हैं या ट्रेनिंग ले रहे हैं या जो साइट पे काम कर रहे हैं या कोई interview देने जा रहे हैं, उन सब के लिए ये video बहुत ही काम की होने वाली है। इसलिए video को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। Video अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दें। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्या पता उन्हें भी इसकी ज़रूरत हो। तो दोस्तों चलिए मैं देर ना करते हुए शुरू करता हूँ आप लोगों को बताना क्या क्या है। तो फर्स्ट स्टेप में हम लोग जानेंगे कि Supply Air क्या होता है। तो सबसे फर्स्ट स्टेप जो है वो हम लोग जानेंगे supply air. Supply air duct जो होता है या Supply Air जो होता है हम लोगों के HVAC system में बहुत सारे जगहों में यूज़ होता है। Chilled water line में होता है chiller के साथ, और गैस लाइन में भी होता है पैकेज ac के साथ, और ahu, FAHU और जो FCU होता है इन सब में Supply Air यूज़ होता है, Supply Air डक्ट यूज़ होता है। तो इसका जो क्या कारण है, क्यों हम लोग इसको यूज़ करते हैं, तो इसका कारण ये है कि हम लोगों के रूम में या जो हमारा एरिया है, डिज़ायर्ड एरिया, जो प्रोसेस एरिया है जिसको हम ठंडा करना चाहते हैं, वहाँ पे ये ठंडी हवा पहुँचाता है। Supply Air का मतलब ये है, Supply Air डक्ट का मतलब ये है। तो हवा वहाँ पे ठंडी हवा पहुँचाता है। तो किसी भी यूनिट में आप लोग देखेंगे जो fresh air handling unit होता है FAHU या फिर ahu air handling unit या FCU fan coil unit या फिर package unit, package AC, इसमें आपको Supply Air डक्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो आप लोगों को ये समझ में आया कि Supply Air क्या होता है और क्यों यूज़ किया जाता है। अब हम लोग बात करते हैं Return Air की। तो Return Air डक्ट भी होता है और Return Air भी बोलेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं ये भी सेम सेम जगहों में यूज़ की जाती है, गैस में भी, chilled water line में भी। तो जो हमारा package unit है, पैकेज ac है, उसमें भी ये यूज़ किया जाता है Return Air डक्ट के माध्यम से। और जो FCU होता है किसी किसी में डक्ट के माध्यम से होता है, किसी किसी में डायरेक्ट जो Return Air होता है वो FCU में कॉइल के थ्रू चला जाता है। और जो FAHU है उसमें भी डक्ट लगा हुआ होता है और जो ahu है उसमें भी डक्ट लगा हुआ होता है। इससे क्या होता है, air जो ठंडी होती है, जब हम रूम में हम लोग किसी भी एरिया में जब हम हवा देंगे तो उसमें से हवा निकलना भी चाहिए। जो ठंडा हवा हमारा जाता है वो वापस फिर यूनिट में आता है और वो सर्कुलेट होता है। जैसे split ac आप लोग जानते होंगे, रूम से हवा खींचता भी है, फेंकता भी, इसी तरीके से हवा का साइकिलिंग वो पूरा करता है, सर्कुलेट करता है। ठंडी हवा करके फिर उसको वापस लेगा और ठंडा करेगा। तो ये हो गया Supply air और Return Air. अब हम लोग बात करते हैं Fresh Air की। तो Fresh Air में क्या होता है कि जो बाहर का जो हमारा नेचुरल air होता है, नेचुरल air जो कुदरती हवा होता है, उसको हम लोग मिक्स करते हैं कि कई बार आप लोग जानते हैं कि हम लोगों को Fresh Air की ज़रूरत पड़ती है। तो Fresh Air क्या होता है कि बाहर जब समर का टाइम होगा, गर्मी ज़्यादा होगी, तो हम लोगों को हॉट हवा तो नहीं चाहिए, हम लोगों को ठंडी हवा चाहिए। तो इसीलिए fresh air handling unit use किया जाता है और पैकेज ac में भी यूज़ किया जाता है और ahu में भी यूज़ किया जाता है। अभी वन बाय वन मैं आप लोगों को इमेज के थ्रू समझाता हूँ। तो जो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे fresh air handling unit की, जो FAHU जिसको बोला जाता है। इसमें इसमें आप लोग जानते हैं कि इसमें चार स्टेप होंगे। फर्स्ट स्टेप ये है कि supply air duct, second step में Return Air डक्ट और थर्ड स्टेप में Fresh Air का डक्ट नहीं होगा लेकिन वहाँ पे इसका विंडो होगा। और जो चौथा स्टेप है वो एग्जॉक्स। एग्जॉक्स क्या करता है कि अंदर से हवा को वो बाहर फेंकता है, क्योंकि हम लोग Fresh Air भी दे रहे हैं, सप्लाई भी दे रहे हैं Fresh Air का बना के, तो अंदर जो हवा का एक्सेस होगा उसको हमको निकालना भी है। तो Fresh Air अक्सर ऐसे जगहों पे यूज़ किया जाता है FAHU, जहाँ पे हम लोगों को Fresh Air की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। और जो ahu की अगर हम लोग बात करें तो इसमें क्या है, Return Air, Supply Air और इसमें हम लोग Fresh Air थोड़ा सा इसमें जो डैम्पर होता है लगा हुआ होता है Return डक्ट के साथ, उसको थोड़ा सा मैनुअली भी हम लोग या ऑटोमेटिक वो खुद ही सेट हो जाता है, पाँच परसेंट दस परसेंट जितना भी हम लोगों को सेट करना है वो हम लोग कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें पैकेज ac की, तो पैकेज ac में भी एक सप्लाई डक्ट होगा, एक Return डक्ट होगा और Return डक्ट के साथ हम लोग Fresh Air यूज़ करते हैं, कंपनी डिज़ाइन भी करती है और उसको हम लोग अपने सुविधा के अनुसार हम लोग उसको सेट करते हैं, कितने परसेंटेज पे करना है या कंपनी जिस डिज़ाइन से उसको बनाती है उस हिसाब से हम लोग उसको सेट करते हैं। और अगर हम बात करें एफ एफ सी यू की, तो एफ सी यू आप लोग जानते हैं कि ये ज़्यादातर अंदर घरों में लगा हुआ होता है, तो इसमें Fresh Air का ऑप्शन नहीं होता है। तो जहाँ पर एफ सी यूज़ होता है, एफ सी यू जहाँ पे यूज़ होता है किसी भी बिल्डिंग में, हाई राइज बिल्डिंग हो या विला हो या कहीं पे भी, तो वहाँ पे अक्सर क्या होता है कि जो fresh air handling unit use किए जाते हैं, जो कि हमारे घर तक, हमारे अंदर घरों में, रूम में Fresh Air पहुंचाता है। तो इस तरीके से ये fresh air, supply air और Return Air काम करते हैं किसी भी HVAC system में, किसी भी chiller plant के साथ, किसी भी ahu में, किसी भी FAHU में। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये video अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। Video कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
Video अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्या पता उन्हें भी इसकी ज़रूरत हो। और अगर आप लोगों का कोई टॉपिक है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उस पर ज़रूर कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए video बनाने की। तो चलिए जल्दी मिलता हूं नेक्स्ट video में। Thank you very much for watching my video. Bye bye.